ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि जो भाद्र पक्ष की आखिरी पूर्णिमा है वो 9 और 10 सितंबर दोनों दिन है। दोनों दिन कैसे कह रहा हूँ अभी आपको बताऊंगा, लेकिन आप ये जानें कि अगर आपका बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता, बहुत आप परेशान हैं अपने बच्चे को लेके, तो ये वीडियो आपके लिए है। जितनी भी माँ इस वीडियो को देख रही हैं, आपको अपने बच्चों के साथ इस उपाय को ज़रूर करना है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे समझा रहा हूँ, कैसे करना है बताऊँगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को आप लाइक करें और आज जो भी लोग मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। देखो अभी मैंने स्क्रीन पे जो लिखा था कि 9 और 10 सितंबर दोनों दिन है, कैसे? यहाँ पर देखो जो मैंने पंचांग खोला है, शुक्ल पक्ष पूर्णिमा कब से स्टार्ट है? 9 सितंबर शाम को छः बजकर के आठ बजे से स्टार्ट होगी और ये 10 सितंबर को दोपहर में तीन बजकर के अट्ठाईस मिनट तक रहेगी, ठीक है। तो इसके बीच में इस उपाय को करना, क्या करना है, पूर्णिमा आप समझना है इस उपाय को करना कैसे है। रात के समय जब भी चंद्र देवता के आपको दर्शन हो जाए आसानी से, चाहे 7 बजे, 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे, जब कभी भी चंद्र भगवान के आपको दर्शन हो जाए, आपको अपने साथ अपने बच्चे को लेना है और अपने बच्चे के हाथ में आपको रुद्राक्ष देना है, एक रुद्राक्ष देना है। अब आप कहोगे भैया कितने मुखी रुद्राक्ष दें? 1 2 3 4 5, जितने भी मुखी रुद्राक्ष आपके घर में आसानी से अवेलेबल हो आप अपने बच्चे के हाथ में देना और अपने बच्चे से कहना है जो छेद दिख रहा है रुद्राक्ष के बीचों बीच में, यहाँ दिख रहा है ना आपको, इसी छेद से कहना कि वो चंद्र भगवान के दर्शन करें, उनको नमस्कार करें। यह काम आपको 3 से 4 पूर्णिमा करवाना है। सिर्फ 3 से 4 पूर्णिमा अगर आप ये काम करा लेते हैं अपने बच्चे से, तो उसका दिमाग जो है वो एक ही जगह पे, पढ़ाई पे, अच्छी जगह पे लगना स्टार्ट हो जाएगा। अगर उसका दिमाग भटकता है इधर उधर, फोन में बहुत ज़्यादा दिमाग लगता है, तो आप इस उपाय को कराना, आपके बच्चे का दिमाग पढ़ाई में ज़रूर लगेगा। लेकिन यह उपाय 3 से 4 पूर्णिमा आपको कराना है, ठीक है। अब आप ये कहोगे भैया जो बच-, जिस बच्चे ने इस रुद्राक्ष देखा है, हम इस रुद्राक्ष का अब क्या करें? तो आपने अपने घर में से जहां से भी इस रुद्राक्ष को उठाया था वहीं पर ले जा करके उस रुद्राक्ष को रख देंगे और उसके बाद आप अपना जो भी रेगुलर काम अपने घर का है आप कर सकते हैं, ठीक है। तो कोशिश की है बहुत छोटी वीडियो बनाने की और बहुत अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। 9 और 10 सितंबर दोनों दिन है, डेट आपको बता दिया, टाइम बता दिया, कैसे करना है ये भी बता दिया। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कमेंट में पूछिएगा। और हाँ, जो भी लोग आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।